आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच में जो आईपीएल का अड़सठवां मुकाबला खेला जाएगा, इसके बारे में हम प्रॉपर डिस्कस करेंगे कि कौन से प्लेयर को कब पिक करना है, कब ड्रॉप करके चलना है एंड कैसा रिकॉर्ड है इस ग्राउंड पर, सब कुछ हम इस वीडियो में आपको क्लियर समझा देंगे। और दोस्तों ये मैच दोनों टीम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर आरसीबी के लिए, क्योंकि अगर ये मैच वो जीतती है और 18 ओवर में या चेस करते हुए 18 ओवर में या 18 रन से मैच जीती है तभी वो क्वालिफाई कर पाएगी, अदरवाइज आपको सीएसके क्वालिफाई कर जाएगी। तो एक वर्चुअल नॉकआउट आप इस गेम को संभल सकते हो, मतलब जो टीम जीतेगी वो आपको क्वालिफाई करते हुए दिख सकती है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी टीम क्वालिफाई करेगी? तो चलिए मैं वीडियो में बता दूंगा, उसके हिसाब से आप बता सकते हो कौन सी टीम क्वालिफाई कर सकती है। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहेगा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे pitch report, head to head record, playing 11, players stats, players matchup और फाइनल टीम। ये मैच आपको 18 मई को शाम को 7:30 बजे खेला जाएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, जिस किसी भाई ने हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया हो, आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि हम यहाँ पर आपको फ्री टीम यहाँ पर शेयर करते रहते हैं, पिच रिपोर्ट आपको बता देते हैं, फ्री गिव अपडेट करते रहते हैं एंड जो भी चीज होता है सब कुछ हम आपको फ्री में अपडेट करते रहते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको कुछ चेंजेस होता हूँ वो बता दूंगा, but at the last toss के बाद जो चेंजेस होगा वो सिर्फ आपको टेलीग्राम पर ही बता पाऊंगा। तो आप जाओ पहले जाकर ज्वाइन कर लो। कैसे ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, या तो सर्च कर सकते हो at the rate primes world eleven और ज्वाइन कर सकते हो। बाकी दूसरे चैनल भी बहुत हमारे नाम बने हैं, but at the rate primes world eleven आप ज्वाइन कर लेना, अठारह हजार प्लस मेंबर है, तो आप भी जाओ ज्वाइन करो और फायदा उठाओ। तो दोस्तों ये मैच आपको एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेला जाएगा, जहां पर एवरेज स्कोर का बात किया जाए तो एक सौ सड़सठ रन, हाईएस्ट स्कोर का बात किया जाए तो दो सौ सतासी रन तीन विकेट खोकर, लोएस्ट स्कोर का बात किया जाए तो बिरासी रन दस विकेट खोकर बनाए। इस मतलब वेन्यू पर टोटल एक सौ इकसठ मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने बहत्तर मुकाबले और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने सत्तासी मुकाबले जीते हैं। बात करें स्कोरिंग पैटर्न की तो एक सौ पचास के नीचे आपको उनचास बार स्कोर बनाए और एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में पैंतीस बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में चौंतीस बार और एक सौ नब्बे के पार आपको तैंतालीस बार स्कोर बनते देखा गया इस ग्राउंड पर। तो यहां से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एक अच्छा रन देखने को मिले, एक सौ अस्सी प्लस आपको इस ग्राउंड पर डेफिनेटली देखने को मिलेगा। खासकर बेंगलोर की टीम पहले बॉलिंग करेगी, क्योंकि उनको अच्छे मार्जिन से इस मैच को जीतना है क्वालिफाई करने के लिए, और ये एक बैटिंग फ्रेंडली पिच है, तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा करते हुए दिख सकते हैं बल्लेबाज, खासकर आरसीबी के फेवर में तो आप ज्यादा टीम बनाइएगा, क्योंकि वो वन साइडेड जीतने का चांस रखती है, क्योंकि उनके होम ग्राउंड पर मैच है और वन साइडेड जीतेगी तभी क्वालिफाई कर पाएगी। यहाँ पर पेसर्स ने तिरसठ विकेट और स्पिनर्स ने यहाँ पर आपको चौवालीस विकेट पिक किए और पेसर्स ने यहाँ पर उनसठ परसेंट विकेट पिक किए और स्पिनर्स ने इकतालीस परसेंट विकेट पिक किए। तो जो क्वालिटी बॉलर है उनको आप प्रेफरेंस दे सकते हो, अच्छा खासा कर सकते हो। तो पेसर और स्पिनर्स इसमें कोई ज्यादा डिफरेंस है नहीं। यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर पिच रिपोर्ट की, तो आरसीबी और दिल्ली के बीच में लास्ट मुकाबला खेला गया था, जिसमें आरसीबी की टीम ने एक सौ सतासी रन नौ विकेट खोकर बीस ओवर बनाए थे। वहीं पर दिल्ली की टीम ने इसके जवाब में एक सौ चालीस रन दस विकेट खोकर उन्नीस पॉइंट एक ओवरों में इस टारगेट को चेस कर नहीं चेस कर पाई थी और ये चालीस मतलब सत्तालीस रन से मुकाबला हार गई थी।
इस मैच में पेसर्स ने तेरह और स्पिनर्स ने दो विकेट पिक किए थे। काफी डोमिनेंस विन कर दिया था आरसीबी के टीम ने। उसके बाद पिछला मुकाबला था जीटी और आरसीबी के बीच में। इस मैच में गुजरात टाइटंस की टीम ने एक रन 10 विकेट खोकर बनाए थे 19.3 ओवरों में। वहीं पर आरसीबी की टीम ने इसके जवाब में एक सौ बावन रन 6 विकेट खोकर 13.4 ओवरों में इस टारगेट को चेस कर लिया था। देखिए इन्होंने इस मैच में शुरुआत तो काफी अच्छा किया था, 110 से 115 तक एक विकेट था, बट इस, इनका जैसे ही विकेट गिरना चालू हो गया 150 पहुंचते पहुंचते छह विकेट इन्होंने खो दिया था। तो आरसीबी की टीम अनप्रेडिक्टेबल है, कब कैसा रन स्कोर कर दिए पता नहीं चलता है। इस मैच में आपको पेसर्स ने 11 विकेट और स्पिनर्स ने तीन विकेट पिक किए थे। वहीं से पिछला मुकाबला हैदराबाद और आरसीबी के बीच में खेला गया था, जिसमें हैदराबाद की टीम ने दो सौ सतासी रन तीन विकेट खोकर 20 ओवर बनाए थे। वहीं पर आरसीबी की टीम ने दो सौ बासठ रन सात विकेट खोकर इस टारगेट को चेस नहीं कर पाई थी, बट काफी क्लोज पहुंच गई थी, जो कि ये क्लोज जो पहुंची है ना आरसीबी की टीम, इनको अभी फायदा दे रहा है क्योंकि ज्यादा मार्जिन से जीतना नहीं पड़ रहा है आ, क्या नाम है चेन्नई के खिलाफ। नहीं तो अगर ये मैच ज्यादा अंतर से हारती तो बहुत रन से हराना पड़ता चेन्नई सुपर किंग्स को। इस मैच में आपको पेसर्स ने सात तो स्पिनर्स ने दो विकेट पिक किए थे। वहीं से पिछला मुकाबला एलएसजी और आरसीबी के बीच में खेला गया था, जिसमें लखनऊ की टीम ने एक सौ इक्यासी रन पांच विकेट खोकर बीस ओवर बनाए थे। वहीं पर आरसीबी की टीम ने एक सौ तिरपन रन दस विकेट खोकर 19.4 ओवरों में इस टारगेट को चेस नहीं कर पाई थी, जिसमें पेसर्स ने 10 तो स्पिनर्स ने तीन विकेट पिक किए थे। ओवरऑल मैं आपको बता दूं तो यहाँ पर एक बैटिंग फ्रेंडली पिच देखने को मिलेगा। यहाँ पर आईपीएल का हाईएस्ट स्कोर बना है और यहाँ पर टीम स्ट्रगल भी की है, खासकर सेकंड इनिंग में। तो जो टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करेगी उनको आप थोड़ा बहुत ना फेवर करते हो, और पेसर और स्पिनर्स में आप पेसर्स को फेवर दे सकते हो, क्योंकि यहाँ पर इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो, पेसर्स काफी अच्छा कर रहे हैं एज कंपेयर टू स्पिनर्स। चलिए बात करते हैं हेड टू हेड के। तो इन दोनों टीम्स के बीच में टोटल बत्तीस मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें दस बाईस मुकाबले चेन्नई सुपर किंग्स और आरसीबी ने दस मुकाबले जीते हैं। यहाँ पर तो काफी खराब प्रदर्शन है आरसीबी का, काफी ज्यादा है, मतलब मान लो डबल मुकाबले जीत कर आ रही है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम। रिसेंट फॉर्म का भी देखा जाए तो पांच में से पांच मैच जीत कर आ रही है आरसीबी की टीम। वहीं पर चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने पांच में से तीन मुकाबले जीते हैं। तो चेन्नई थोड़ी सी रिसेंट फॉर्म में स्ट्रगल कर रही है, बट रिसेंट फॉर्म में आपको आरसीबी काफी अच्छी कर रही है। वहीं पर यहाँ पर आपको total matches head to head की बात किया जाए तो दस मुकाबले सिर्फ जीते हैं आरसीबी ने और बाईस मुकाबले चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने जीता है। तो यहाँ पर आपको चेन्नई के दबदबा देखने को मिलता है। बात करें अगर दोस्तों जिस किसी भाई ने हमारे सेकंड चैनल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, जाओ सब्सक्राइब करो, वहां पर आपको फ्री टीम प्रोवाइड करते हैं। जो भी मैचेस हम यहाँ पर कवर नहीं करते, लाइक पाकिस्तान वेस्ट इंडीज का बहुत सारे मैचेस चले, पाकिस्तान का, वेस्ट इंडीज का, साउथ अफ्रीका का, सबका वीडियो हम वहां पर अपलोड कर रहे हैं। तो जाओ वीडियो को देखो, पैसे अच्छे खासे कमा सकते हो। उन मैचेस में अच्छा खासा पैसा बनता है, क्योंकि लोग उतना वीडियो पर ध्यान नहीं देते। अगर आप वीडियो देखोगे तो आपको नॉलेज हो जाएगा और इसके बेसिस पर आप अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हो। तो जाओ जल्दी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर ज्वाइन कर सकते हो। बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। तो देखिए चेन्नई की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो रचिन रविंद्रा, ऋतुराज गायकवाड़, डैरिल मिचेल, मोइन अली। देखिए इस मैच में मोइन अली का खेलना थोड़ा बहुत मतलब पॉसिबिलिटी कम है, क्योंकि जो इंग्लैंड cricket बोर्ड है वो अपने सारे इंग्लैंड के प्लेयर्स के जो भी पाकिस्तान टूर में उनको सबको वापस बुला रही है और मोइन अली उनमें से एक है। बट जैसे कि टीम ने बताया कि इस वीक तक मे बी मैक्सिमम प्लेयर खेले और कुछ प्लेयर जाएं, तो शायद मोइन अली इस वीक तक खेलेंगे, शायद क्वालिफायर नहीं खेल पाई ये मैच या एलिमिनेटर, बट ये मैच आपको डेफिनेटली खेलते हुए दिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से शिवम दुबे, और समीर रिजवी, एम एस धोनी, रविंद्र जडेजा, महेश तीक्षणा, शार्दुल ठाकुर, तुषार देशपांडे और सिमरजीत सिंह, ये इनका प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन होगा। लास्ट मैच में आपको Tushar Deshpande as a impact player अंदर आए थे और आपको Daryl Mitchell as compare to बाहर जाते थे, मतलब इनके बीच में रिप्लेसमेंट हुई थी। बात करते हैं यहाँ से स्टार्टिंग ओवर आपको महेश तीक्षणा, तुषार देशपांडे और शार्दुल ठाकुर कराएंगे। वहीं पर डेथ में आपको शार्दुल ठाकुर, तुषार देशपांडे और सिमरजीत सिंह बॉलिंग कराते दिख जाएंगे। लास्ट मैच में सिमरजीत सिंह काफी अच्छी बॉलिंग कराई थी, डेथ के अच्छे बॉलर माने जाते हैं, इस वजह से थोड़ा आप इन पर फोकस बनाकर रखिएगा। बात करते हैं रचिन रविंद्रा 27 1 0 21 15, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। वेन्यू पर कोई मैच नहीं खेला और हेड टू हेड में भी कोई मैच नहीं खेला इन्होंने। देखिए ये जब से एक टूर्नामेंट की शुरुआत के एक से दो मैचेस का अगर छोड़ दे तो काफी स्ट्रगल किया इन्होंने बैटिंग में, तो थोड़ा बहुत नजर बनाकर रखिएगा। जीएल में नजर बनाकर रखिएगा, स्मॉल लीग में लिटिल बिट रिस्की रखिएगा, क्योंकि इनका एक ही मैच शुरू में ही अच्छा प्रदर्शन देखने को मिला, उसके बाद इनका कोई खास प्रदर्शन देखने को मिला नहीं है। ऋतुराज गायकवाड़ 42 0 32 68 98, हाँ ये आपके लिए एज अ डिफॉल्ट पिक काम कर सकते हैं। स्मॉल लीग में तो डेफिनेटली आप इनको एज अ डिफॉल्ट पिक करके जाइएगा और जीएल में आप ड्रॉप करके जा सकते हो, क्योंकि मैक्सिमम लोग इनको पिक करके आएंगे। अगर आप ड्रॉप करोगे तो आप थोड़ा सा डिफरेंट करोगे, मे बी अगर ये फ्लॉप होते तो आप आगे निकल जाओगे जीएल में। बाकी स्मॉल लीग के लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए काफी बेस्ट पिक है। वेन्यू पर एक मैच में तीन रन बनाए तीन के एवरेज से, और हेड टू हेड में छह मैच में एक सौ चौरासी रन छब्बीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है। हेड टू हेड और वेन्यू थोड़ी सी स्ट्रगल कर रहे हैं, बट रिसेंट परफॉर्मेंस बेटर है, तो सीएनवीसी के लिए भी आपके बेटर चॉइस हो सकते हैं। बात करें चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से नंबर तीन पर आपको डैरिल मिचेल दिखेंगे, जिनका अगर रिसेंट परफॉर्म देखें तो लास्ट मैच में उन्होंने बाईस रन स्कोर किया, उससे पहले तिरसठ, तीस, एक और बावन, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है जो कि ठीक ठाक कह सकते हैं, ना ज्यादा खराब ना ज्यादा बढ़िया कर सकते हैं, क्योंकि एक ये और ये दो मैच छोड़ दे तो कोई खास प्रदर्शन देखने को मिला नहीं है। वेन्यू पर कोई मैच निकला और हेड टू हेड में एक मैच में सोलह रन सोलह के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। स्मॉल लीग के लिए अच्छे खासे पिक है आपके पास है। बात करते हैं मोइन अली दस, छप्पन, सत्रह, पंद्रह, तीस, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। वेन्यू पर इन्होंने सात मैच में एक सौ उनसठ रन उनचालीस के एवरेज से, वहीं पर हेड टू हेड में चार मैच में बासठ रन छब्बीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। तो देखिए ये पहले आरसीबी के लिए भी खेल चुके हैं, तो इस वजह से इस ग्राउंड पर खेलने का इनको एक्सपीरियंस है, तो आप इनको अपने टीम में पिक कर सकते हो। बट सामने कोई ज्यादा लेफ्टी है नहीं, तो मे बी आपको ये बॉलिंग नहीं कराए तो थोड़ा बहुत लिटिल बिट रिस्की पिक रहेंगे, इस वजह से इनको आप ड्रॉप करके जा सकते हो जीएल में, और स्मॉल में भी चाहो तो आप ड्रॉप कर सकते हो। शिवम दुबे 18, 21, 0, 0, उनचालीस, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। जब से इनका वर्ल्ड कप में सिलेक्शन हुआ काफी परफॉर्मेंस डाउन गया है। हाँ इन्होंने आरसीबी के लिए खेला तो इस ग्राउंड पर दो से तीन मैचेस का एक्सपीरियंस है, उन, उसमें इन्होंने इकसठ रन में स्कोर किया अड़तीस के एवरेज से, और हेड टू हेड में तो काफी बढ़िया मार मार रखा है इन्होंने।
बेंगलोर की टीम को। तीन मैच में एक सौ छियानवे रन छियानवे के एवरेज से। तो हेड टू हेड के बेसिस पर आप इनको पिक कर सकते हो, क्योंकि इन्होंने बेंगलोर के खिलाफ खेला है तो पता है इनको कैसे क्या कब परफॉर्मेंस करना है, मतलब कैसे इनके परफॉर्मेंस होंगे सामने की टीम के। रविंद्र जडेजा बॉलिंग से काफी स्ट्रगल किया इस टूर्नामेंट में। हाँ, बैटिंग से कभी कभार अच्छा कर दे रहा बट बॉलिंग से काफी स्ट्रगल किया। दो मैच में विकेटलेस, फिर तीन विकेट, फिर जीरो विकेट, फिर एक विकेट है। वेन्यू पर तेरह मैच में दस विकेट और हेड टू हेड में सत्ताईस मैच में छब्बीस विकेट इन्होंने पिक किए। स्मॉल लीग में आप पिक कर सकते हो बट जी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी लिटिल बिट रिस्की रहेंगे। एम एस धोनी जीएल में ट्राई करके चलेगा, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं, उससे पहले छब्बीस जीरो चौदह पांच। वेन्यू पर चौदह मैच में पांच सौ बावन रन चौहत्तर का एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने इस वेन्यू पर, तो काफी तगड़ा इस वेन्यू पर इनका रिकॉर्ड। इस बेसिस पर तो आप इनको डेफिनेटली स्मॉल लीग में भी पिक कर सकते हो, बट बैटिंग में अपने आप को काफी डिमोट कर रहा है, इस वजह से इनको आप ड्रॉप करके चलेगा। वेन्यू पर हेड टू हेड में बत्तीस मैच में आठ सौ उनचास रन अड़तीस के एवरेज से। समीर रिजवी पंद्रह इक्कीस एक डीएनबी डीएनबी, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। वेन्यू पर कोई मैच नहीं खेला इन्होंने और हेड टू हेड में एक मैच में बैटिंग नहीं आई थी इन्होंने खेला जाता जो। बात करते हैं महेश तीक्षणा का, तो zero wicket, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट और जीरो विकेट है। वेन्यू पर एक मैच में एक विकेट और हेड टू हेड में चार मैच में आठ विकेट इन्होंने पिक कर रखा है। काफी अच्छे बॉलर है, आप इनसे एक विकेट से ज्यादा मत उम्मीद कीजिएगा क्योंकि ये इकोनॉमिकल बॉलर है ज्यादा as compare to striker bowler. Shardul Thakur zero wicket, zero wicket, एक विकेट, एक विकेट और एक विकेट है। वेन्यू पर इन्होंने तीन मैच में पांच विकेट और हेड टू हेड में नौ मैच में बारह विकेट इन्होंने पिक कर रखे हैं। यहाँ से बात करते हैं तुषार देशपांडे दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट और जीरो विकेट, काफी बढ़िया रिसेंट फॉर्म में है, तो इनको तो आप डेफिनेटली पिक करके जा सकते हो बोथ इनिंग में। वेन्यू पर एक मैच में तीन विकेट और हेड टू हेड में एक मैच में तीन विकेट इन्होंने पिक कर रखे हैं। सिमरजीत सिंह तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट और जीरो विकेट है। वेन्यू पर कोई मैच नहीं खेला और हेड टू हेड में भी एक मैच में जीरो विकेट इन्होंने पिक कर रखे हैं। बात करें प्लेयर्स के, जो बेंच पे आपको दिखेंगे मुकेश चौधरी, प्रशांत सोलंकी और रिचार्ड ग्लीसन। अगर इनमें से कोई खेलता है, मे बी रिचार्ड ग्लीसन यहाँ भी ये भी जा चुके होंगे, अगर इनमें से कोई खेलता है तो इनका रिकॉर्ड आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। अब चलिए सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट में मैं बताता हूँ किनको आप स्मॉल लीग में पिक करके चलना है, किनको जीएल में ड्रॉप करके चलना है और पिक करके चलना है। ये नहीं कि मैं सारे प्लेयर्स को कुछ ना कुछ बता दूंगा, ऐसा नहीं दूसरे यूट्यूबर्स की तरह मैं बताऊंगा किसको स्मॉल लीग में पिक करके चलना है किसको जीएल में, ऐसे कंफ्यूजिंग में आपको नहीं रखूंगा मैं। रचिन रविंद्रा, इनको आप स्मॉल लीग में ड्रॉप करके चलो क्योंकि इनका रिकॉर्ड काफी खराब है। हेड टू हेड में एक मैच में भी खेला था इन्होंने, लिखा नहीं है मैंने, हेड टू हेड में बढ़िया रिकॉर्ड नहीं है और रिसेंट में भी नहीं है, तो जीएल में ड्रॉप करके चलिए। ऋतुराज गायकवाड़ को आप स्मॉल लीग में पिक कर सकते हो, डैरिल मिचेल को आप स्मॉल लीग में पिक करना है, मोइन अली को जीएल में ट्राई करना। बात करते हैं शिवम दुबे को स्मॉल लीग के लिए बेटर पिक है, रविंद्र जडेजा स्मॉल लीग में, एम एस धोनी को आप जीएल में ट्राई करके चलेगा, समीर रिजवी को भी आप जीएल में ट्राई करके चलेगा और महेश तीक्षणा को आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो अगर चेन्नई की टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करती है तो। शार्दुल ठाकुर, इनको आप अगर चेन्नई की टीम पहली पारी में गेंदबाजी करेगी तब ट्राई करके चलना, तब आपके लिए काफी अच्छे खासे ऑप्शन हो सकते हैं। तुषार देशपांडे, इनको आप दोनों इनिंग में ट्राई कर सकते हो, दोनों इनिंग में आपके लिए बेटर कर सकते हैं। सिमरजीत सिंह, अगर चेन्नई की टीम पहली पारी में गेंदबाजी करे तब इनको आप ट्राई करके जा सकते हो।
बात करें रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की प्लेइंग इलेवन की तो ये ऑलमोस्ट सेम प्लेइंग इलेवन के साथ जाएंगे। हाँ, Will Jack इनके जा चुके हैं मतलब इंग्लैंड के लिए, तो मे बी उनके प्लेस पे ग्लेन मैक्सवेल रिप्लेस कर देंगे। ये भी मालदीव में थे बट इन्होंने कल ही वापस आ गए और इंडिया और प्रैक्टिस भी चालू कर चुके हैं। ये ओपनिंग करेंगे Virat Kohli, Faf du Plessis, Rajat Patidar number तीन पे, उसके बाद Glenn Maxwell, Cameron Green, Mahipal Lomror, Dinesh Karthik, Swapnil Singh, Karan Sharma, Lockie Ferguson, Mohammed Siraj और यश दयाल। ये इनका प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन होगा जो कि इस मैच में खेल सकता है। स्टार्टिंग और आपको लास्ट मैच में स्वप्निल सिंह ने कराए थे और मोहम्मद सिराज, यश दयाल, ये तीनों ने आपको लास्ट मैच में स्टार्टिंग कराए थे और डेथ में आपको यश दयाल, मोहम्मद सिराज और लॉकी फर्गूसन बॉलिंग कराते दिख जाएंगे। बात करें बेंगलोर के प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस की तो विराट कोहली काफी शानदार परफॉर्मेंस है। इनके लास्ट मैच के पांच मैचेस का परफॉर्मेंस देखिए, सत्ताईस, बानवे, बयालीस, सत्तर, इक्यावन, ये इनका परफॉर्मेंस है। तो सीएन के लिए काफी बेटर चॉइस आपके पास ये होंगे। वेन्यू पर बारह मैच में इन्होंने बाईस सौ सतहत्तर रन बनाए इकतालीस के एवरेज से। वहीं पर हेड टू हेड में बत्तीस मैच में एक हजार बीस रन इकतालीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। तो स्मॉल लीग में बाय डिफॉल्ट पिक करना, कैप्टनसी बाय डिफॉल्ट आप इनको कर सकते हो। बात करते हैं फैफ डुप्लेसिस का तो छह, नौ, चौसठ, चौबीस, पच्चीस। देखिए टूर्नामेंट का शुरुआत इनका कोई खास जान नहीं रहा था, उसके बाद इन्होंने वापस फॉर्म गेन किया तो ये लास्ट के तीन से चार मैचेस में परफॉर्मेंस किया, बट लास्ट के दो मैचेस से फिर से इनका परफॉर्मेंस डाउन हो गया है। वेन्यू पर 16 मैच में 621 रन, तेईस, तेईस के एवरेज यहाँ पर तेरह लिख रखा है। हेड टू हेड में चार मैच में एक सौ तैंतालीस रन, पैंतीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। बात करते हैं यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल चार, जीरो, एक, जीरो, अट्ठाईस, काफी बुरा हाल है इनका। वेन्यू पर सत्रह मैच में तीन सौ अड़तीस रन, इक्कीस के एवरेज से, वहीं पर हेड टू हेड में चौदह मैच में तीन सौ चौसठ रन, तीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। रजत पाटीदार बावन, पचपन, डी दो, डीएनबी पचास, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है, काफी बढ़िया प्रदर्शन करके आ रहे हैं। लास्ट के पांच में सॉरी सात में से पांच मैच में इन्होंने फिफ्टी प्लस स्कोर किया है, तो जानदार फॉर्म में डेफिनेटली आप इनको स्मॉल लीग में ट्राई करके जा सकते हो। वेन्यू पर इन्होंने छह मैच में एक सौ तेरह रन अट्ठारह के एवरेज से, वहीं पर हेड टू हेड में दो मैच में इक्कीस रन दस के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। महिपाल लोमरोर तेरह, जीरो, सात, चार, उन्नीस, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। वेन्यू पर आठ मैच में एक सौ अड़तीस रन उन्नीस के एवरेज से, वहीं पर हेड टू हेड में दो मैच में बयालीस रन इक्कीस के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। बात करते हैं दिनेश कार्तिक जीरो, अठारह, इक्कीस, डीएनबी ग्यारह, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। वेन्यू पर उनतीस मैच में चार सौ तिरानवे रन इक्कीस के एवरेज से, वहीं पर हेड टू हेड में इकतीस मैच में सात सौ सतासी रन इकतीस के एवरेज से इन्होंने स्कोर कर रखा है। स्मॉल लीग के लिए ठीक ठाक इस वजह से पिक रहेंगे क्योंकि सामने जो विकेट कीपर बल्लेबाज है लाइक एम एस धोनी, वो बहुत नीचे आ रहे हैं, तो आपके लिए ये बेटर ज्यादा चॉइस रहेंगे उनसे। बात करते हैं कैमरन ग्रीन बत्तीस, छियालीस, एक, डीएनबी सैंतीस, ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। वेन्यू पर इन्होंने पांच मैच में इक्यावन रन दस के एवरेज से, वहीं पर हेड टू हेड में तीन मैच में छत्तीस रन बारह के एवरेज से स्कोर कर रखा है इन्होंने। बात करते हैं करण शर्मा की तो जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट और दो विकेट है। वेन्यू पर आठ मैच में छह विकेट और हेड टू हेड में एक मैच में एक विकेट इन्होंने पिक कर रखा है। स्वप्निल सिंह एक विकेट, उसके बाद दो विकेट, फिर जीरो विकेट, फिर एक विकेट और दो विकेट। ये इनका रिसेंट परफॉर्मेंस है। वेन्यू पर एक मैच में जीरो विकेट और हेड टू हेड में कोई मैच नहीं खेला इन्होंने। लॉकी फर्गुसन दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और दो विकेट। वेन्यू पर दो मैच में दो विकेट और हेड टू हेड में चार मैच में एक विकेट इन्होंने पिक कर रखा है। मोहम्मद सिराज एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट और एक विकेट, जीरो विकेट। वेन्यू पर 19 मैच में 24 विकेट और हेड टू हेड काफी बेकार है। 10 मैच में सिर्फ दो विकेट इन्होंने पिक कर रखा है। यश दयाल तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट और एक विकेट है। वेन्यू पर छह मैच में छह विकेट और हेड टू हेड में चार मैच में दो विकेट इन्होंने पिक कर रखा है। बेंच पे इनको आपको दिखेंगे आकाशदीप, मयंक डागर और हिमांशु शर्मा। इनमें से अगर कोई खेलता है तो आप इनका रिकॉर्ड यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। आप सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है किसको किसको स्मॉल लीग में पिक करके चलना और किसको ड्रॉप करके चलना है, मैं आपको बता देता हूँ क्लियर। विराट कोहली स्मॉल लीग के लिए डिफॉल्ट पिक, कैप्टन से वाइस कैप्टन के लिए भी। फैफ डु प्लेसिस भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आपके लिए स्मॉल लीग के लिए। ग्लेन मैक्सवेल सामने लेफ्ट हैंडर अच्छे खासे अच्छे खासे मोइन अली हो जाएंगे, रचिन रविंद्रा हो जाएंगे और एक दो और हो जाएंगे, तो उनके सामने बॉलिंग करा सकते हैं, तो स्मॉल लीग के लिए बेटर पिक होंगे। रजत पाटीदार स्मॉल लीग में आप ट्राई करना, महिपाल लोमरोर को आप जीएल में ट्राई करके चलना। दिनेश कार्तिक, मैंने इनका रीजन बताया क्यों इनको स्मॉल लीग में पिक करके चलना है, क्योंकि सामने धोनी है और उनका बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है, तो शायद उनसे ज्यादा मौका इनको बैटिंग में मिल जाए। कैमरन ग्रीन स्मॉल लीग में पिक करके चलना। करण शर्मा, अगर बेंगलोर की टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करते तब इनको आप ट्राई कर, ट्राई करके चलना। स्वप्निल सिंह सेम इनको जीएल में ट्राई करके जा सकते हो आप। लॉकी फर्गुसन अगर बेंगलोर की टीम पहली पारी में गेंदबाजी करे तब इनको आप ट्राई करके चलना, अदरवाइज आप इनको मिस कर सकते हो। मोहम्मद सिराज को आप दोनों इनिंग में ट्राई कर, कर सकते हो क्योंकि वो वापस फॉर्म में आ गए, अच्छा खासा किए, बट इनका यही है कि हेड टू हेड का रिकॉर्ड काफी बेकार है। यश दयाल को आप जीएल में ट्राई करके चलना सेकंड इनिंग में, अगर बेंगलोर की टीम पहली पारी में गेंदबाजी करे तो स्मॉल लीग में आप इनको ट्राई करके जा सकते हो। चलिए अब बात करते हैं की प्लेयर्स की। तो विराट कोहली, देखिए विराट कोहली का रिसेंट परफॉर्मेंस काफी बढ़िया, इन्होंने लास्ट के पांच मैच में काफी अच्छा प्रदर्शन किया, तो आपके लिए बाय डिफॉल्ट ये पिक रहेंगे। फैफ डुप्लेसिस वेन्यू पर हेड टू हेड में काफी बढ़िया रिकॉर्ड है और ये CSK के लिए काफी टाइम से खेल चुके हैं, तो इनको पता है कैसा स्ट्रेटेजी रहता है, तो उनके सामने अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। रजत पाटीदार सात में से पांच मैचेस में इन्होंने फिफ्टी प्लस रन स्कोर किए हैं, तो इस वजह से इनको बाय डिफॉल्ट और Cameron Green with the bat और विद द बॉल दोनों डिपार्टमेंट से परफॉर्म कर रहे हैं, इस वजह से इनको आप पिक करके जा सकते हो। ऋतुराज गायकवाड़ लास्ट के पांच में से चार मैचेस में काफी बढ़िया प्रदर्शन किया और अब तो ये ऑरेंज कैप के रेस में भी वापस आ चुके हैं। शिवम दुबे, देखिए इनके लास्ट के दो से तीन मैचेस में परफॉर्मेंस डाउन गया, अदरवाइज ये काफी अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे। रविंद्र जडेजा बैट और बॉल दोनों से परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो इनको तो आप डेफिनेटली नहीं ट्राई कर सकते, ड्रॉप कर सकते हैं। बात करते हैं सीएनवीसी के लिए, तो डिफॉल्ट कैप्टन तो रहेंगे विराट कोहली, वाइस कैप्टनसी में बाय डिफॉल्ट आप ऋतुराज गायकवाड़ को ट्राई कर सकते हो और अगर कोई अदर ऑप्शन चाहिए तो आप फैफ डुप्लेसिस को ट्राई कर सकते हो।
बात करते हैं ट्रंप प्लेयर्स की, तो शार्दुल ठाकुर, देखिए अगर चेन्नई की टीम पहली पारी में गेंदबाजी करे बाय डिफॉल्ट इनको अपने टीम में पिक करके चलना, ये आपके लिए अच्छा खासा काम कर सकते हैं। रचिन रविंद्रा ये भी काफी बेटर चॉइस होंगे दोनों इनिंग में। देखिए लोग इनको मैक्सिमम लोग इनको ड्रॉप करके आ रहे हैं, बट आपके लिए एक अच्छा खासा पिक हो सकते हैं, तो आप इनको डेफिनेटली अपनी स्मॉल लीग में ट्राई करना और अगर कर सकते हो तो, और जीएल में इनको सीएनवीसी करके चलना। यश दयाल अगर बेंगलोर की टीम पहली पारी में गेंदबाजी करे तो बाय डिफॉल्ट इनको ट्राई करना, इनको तो आप मिस मत करना। अब बात कर लेते हैं सीएसके के प्लेयर बैटल की, तो ऋतुराज गायकवाड़ को यश दयाल ने 32 बॉल में बावन रन देकर दो बार, अल्जारी जोसेफ ने 25 बॉल में सैंतालीस रन देकर एक बार, मोहम्मद सिराज ने सैंतालीस बॉल में तिरसठ रन देकर एक बार आउट किए हैं। डैरिल मिचेल को कैमरन ग्रीन ने दो बॉल में एक बार और ग्लेन मैक्सवेल ने 10 बॉल में 17 रन देकर जीरो बार आउट किया है। वहीं बात किया जाए एम एस धोनी की, तो मोहम्मद सिराज ने 6 बॉल में 10 रन देकर जीरो बार और टॉम करन ने 12 बॉल में 35 रन देकर जीरो बार आउट किया है। वहीं बात कर लेते हैं रविंद्र जडेजा की, तो अल्जारी जोसेफ ने 19 बॉल में दो बार और मैक्सवेल ने पांच बॉल में एक बार आउट किया। तो कोई खास परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा है सीएसके के प्लेयर्स मतलब बैटर्स को as against Royal Challengers Bangalore के बॉलर को। बात कर लेते हैं सीएसके रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बॉल बैट्समैन को, तो विराट कोहली को मोइन अली ने विराट कोहली को एक बार आउट किया आठ बॉल में पांच रन देकर। रविंद्र जडेजा को तो काफी मार पड़ी है, बयालीस बॉल में चालीस रन मारनी पड़ी है, बस विकेट भी नहीं दिया इनको। शार्दुल ठाकुर की इक्कीस बॉल में अड़तीस रन मारे हैं विराट कोहली ने। वहीं बात करते हैं फैफ डुप्लेसिस को, तो ग्यारह बॉल में इक्कीस रन देकर जीरो बार आउट हुए हैं अगेंस्ट दीपक चहर, जो कि इस मैच में नहीं खेलेंगे। मोइन अली ने नौ बॉल में आठ रन देकर तीन बार, हाँ इनसे संभल कर खेलना होगा अगर ये खेलते हैं और बॉलिंग कराते हैं अगेंस्ट फैफ डुप्लेसिस को। तो रजत पाटीदार को तुषार देशपांडे ने चार बॉल में एक बार आउट किए हैं। वहीं दिनेश कार्तिक की बात किया जाए तो तुषार देशपांडे ने सोलह बॉल में चौबीस रन देकर एक बार और जडेजा ने बाईस बॉल में तीस रन देकर एक बार आउट किए हैं। तो ये इनका दोनों टीम्स का है, थोड़ा बहुत क्या कोई वीक नहीं लग रहा है, तो आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। सामने बैटल बढ़िया है दोनों टीम। टीम डिस्कस कर लेते हो। तो देखिए हमने विकेट कीपिंग सेक्शन से दिनेश कार्तिक को पिक कर रखा है, क्योंकि मैंने आपको बताया धोनी बहुत नीचे आ रहा है बैटिंग करने, तो उनको पिक करने का कोई रीजन बनता नहीं है। बैटिंग सेक्शन में Ruturaj Gaikwad, Virat Kohli, Shivam Dube, Faf du Plessis और रजत पाटीदार, पांचों का मैंने रिकॉर्ड आपको बताया, समझाया कि क्यों पांचों इंपॉर्टेंट रहेंगे। हाँ आप चाहो तो एक को ड्रॉप करके किसी एक्स्ट्रा बॉलर और बैट्समैन को पिक कर सकते हो, बट एक बैटिंग फ्रेंडली पिच है तो आपको बॉलर ज्यादा, बैट्समैन ज्यादा अच्छा करते दिखेंगे एज कंपेयर टू बॉलर। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में आपके लिए होंगे रविंद्र जडेजा, कैमरन ग्रीन। देखिए कैमरन ग्रीन आपको बॉलिंग भी अच्छा कर रहा है और रविंद्र जडेजा भी। बॉलिंग सेक्शन में तुषार देशपांडे सेकंड इनिंग और फर्स्ट इनिंग दोनों में अच्छा कर रहे हैं, इस वजह से मैंने इनको पिक कर रखा है। और बॉलिंग का पूरा सेक्शन आपको टॉस पर पूरा डिपेंड करता है, तो उसके लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन किया होगा तो आपको पता होगा कि मैं कौन सी टीम कब आपको शेयर करके दूंगा। तो आपको बॉलिंग और बैटिंग तो बैटिंग बॉलिंग तो पूरा डिपेंड करता है टॉस के बाद ही। चलिए प्रिडिक्शन की बात कर लेते हैं। तो बाईस मैच जीत कर आ रही है बत्तीस में से चेन्नई की, वहीं दस मैच जीत कर आ रही है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की।
बात करें रिसेंट परफॉर्मेंस की तो तीन मैच जीत कर आ रही है चेन्नई और पांच में से पांच मैच जीत कर आ रही है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम। होम ग्राउंड बेंगलोर के फेवर कर रहा है और इनको 18 और 18 प्लस रन से जीतना है और अगर सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी कर रही है तो 18 ओवर में मैच जीतना है क्वालिफाई करने के लिए। तो ये मैच में आपको जो जी जान दोनों टीम लगाते दिखेंगी, बट मेरे को आरसीबी थोड़ी सी बेटर लग रही है क्योंकि इनका बॉलिंग लाइनअप आ गया ठीक। वहीं पर आपको चेन्नई की बॉलिंग लाइनअप भी वीक है थोड़ा बहुत, मतलब मेन मेन बॉलर पथिराना, दीपक चहर, ऐसे मेन मेन बॉलर इनके नहीं खेल रहे हैं। तो मेरे हिसाब से पचपन परसेंट जीतने के चांसेस बेंगलोर के और पैंतालीस परसेंट जीतने के चांसेस चेन्नई के। और हमारे हिसाब से इस मैच को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम जीत जाएगी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी, हमें कमेंट कर कर जरूर बताइएगा।